दोस्तो आज की समय में डाइबिटीज होना है काम बात हैं जिस तरह का अजल का लाइफ इस्टाइल है उसमें डाइबिटीज बहुत तेजी से पनी पकड़ बना रहा है इस्तिति याए कि ने सिर्फ अधिकुम्र के लोगों को बलकि आज की समय में युवा और बच्चे भी इबिटीज की चपेट में आ रहे हैं दोस्तो यह एक इसा खदरनाक रोग है जो शरीड को दीरे-दीरे खोकला कर देता है एक बार यह बिमारी होने पर जीवन पर इसका साथ रहता है दोस्तो आप जानते हैं कि यह बिमारी क्यों होती है दोस्तो बलट शुगर के बढ़ने से यह बिमारी होती है और इंसूलें सही तरीके से काम नहीं करता है यानि इसमें कई तरह की समस्या वे सामना भी होता है अगर इसको नजर अंदाज किया जाए तो सरीर के दूसरे अंग निश्करिये हो सकते हैं अगर आप भी समस्या दे प्रसाने तो आज के वीडियो में हम इसी विषय के उपर चर्चा करेंगे वीडियो को सकित ना करें पूरा देखेए दोस्तो इस वीडियो में हम आपको एक एस ल मेडिस्ट के बारे में बताएंगे जो आपके सुगर को Cru करने में आपको मिदद करेगा दोस्तों इस प्रोड़क्ट का नाम है हरबो ड इसमें शिलाजीन, गुर्मार बूटी, करेला, नीम, यशद बस्म, गिलोय, मेथी, जामुन, बिजशार, अमला, हल्दी, कलोंजी, आधिय, अज़विदिक जड़ी बूटिया मिलाई गई हैं। दोस्तो अब इसके बेनिफिट्स के बारे हम बात करते हैं। दोस्तो यह मदु में को नियंतरित करता है, इंसुलिन को नियंतरित करता है, तथा अबनाश्य में नई बीटा कोशिकाओं के निर्मान कर, ओटो बीटा कोशिकाओं को संतुलित करता है। हर्बर डाइविकॉन कैपसूल कोलेस्ट्रोल इस्तर और शरीर के रक्त सरकरा को बनाए रखता है रक्त चाप की दर को इस्तिर करता है तथा गुलुकोस का उप्योग करने के लिए सरीर को सच्चम बनाता है दोस्तो यह प्रोड़क्ट एकरत और मास्पेसिवी गुलुकोगागन सामागरी बढ़ाकर कोलेस्ट्रोल को मेनेज करता है उप्या के स्तर को बढ़ाता है बोजन के बाद स्पाइस को कम करने में मदद करता है तथा हर्भी डाइपेकोन कैप्सूल नौर्मल बलड सुगर लेविल के स्तर को बनाए रखता है सरीर के बजन को बनाए रखता है और ठकान तनाव और सामाने कमजोरी को दूर करने में मदद करता है औक्सिडेटी उतनाओं को कम करने मदद करता है, मदूमे के रोगयोग में आखों के लैंज और अन्य सर्ण रचनाओं की रक्षा करता है यह कैपसूल लंबे समय तक चलने वाली मदूमे संबंदी समस्याओं को कम करता है सबस्त कोलेस्टरोल के इस तरको बनाए रखने में सायता करता है रख्त सरकरा को नियत्रित करने में सभवावी प्रोप से मदद करता है दोस्तों जानते हैं कि आप अरबोड डाइब वेकोन कैपसूल वो कैसे इस्तमाल कर सकते हैं आप इसको सुबा नास्ते के बाद और रात को खाना खाने के बाद एक कैपसूल पानी के साथ इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों जानते हैं कि आप इसको कैसे खरीब सकते हैं आप इसको हमारे द्वारा डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक के दुआरा या फिर अपने नज्दे के मैंटिकल इस्टोर से भी परचेज कर सकते हैं दोस्तों वैसे तो हमने आपको अर्बोडाइबी कॉन कैप्सुल के बारे में पूरी जानकारी दे दिये फिर भी अगर आपको कोई सवाल है या आप कुछ और जानना चाहते हैं तो अमने इस स्क्रिण पर और नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है आप कोल करके बहुती आसानी के साथ अपनी प्रोब्लम का सोलूशन पा सकते हैं लोग मीते दोस्तों आपको हमारे या वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारे या वीडियो पसंद आया है तो आप मारे इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आप से अगल वीडियो म झाल